Hello everyone, this is Vandana, welcome back to another video of life science zoology. आज इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं instinctive behaviour के बारे में। तो एक तरीके का बेसिक डिफरेंस क्या होता है instinctive और learned behaviour के बारे में, ये होते क्या हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं वीडियो की। जो instinctive behaviour है उसको हम innate behaviour या कंज्यूमेटरी एक्शन या इनबॉर्न या इनहेरिटेंट behaviour के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो आपको जो है innate behaviour के बारे में या इनबॉर्न behaviour के बारे में या इनहेरिटेंट behaviour के बारे में पूछा जा सकता है, ये सेम ही चीज़ है। ठीक है, तो ये आ, इसी के अलग अलग टर्म्स है बेसिकली, राइट। तो नेक्स्ट है ethology. तो ये जो सारी चीज़ें हम पढ़ रहे हैं तो बेसिकली ये ethology के अंडर पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो ethology क्या होता है? Study of animal behaviour. Ethology is a branch of zoology that studies animal behaviour. ठीक है, तो animal behaviour की अगर हम बात कर रहे हैं तो वो सारी की सारी चीज़ें हम किसके अंडर स्टडी करेंगे? ethology के अंदर। तो ethology क्या है? zoology की वो ब्रांच जिसमें हम animal behaviour को स्टडी करते हैं, हम उसे ethology कहते हैं। Usually with a scientific focus on behaviours under natural condition. तो नेचुरल कंडीशन के अंदर कोई भी एनिमल किस तरीके का behaviour शो कर रहा है उसको हम जो है ethology के अंदर स्टडी कर, करते हैं। नेक्स्ट है instinctive behaviour क्या होता है? Instinctive behaviour are genetically inherited characteristics that impel animal to behave in a certain fixed way. तो instinctive behaviour क्या है? वो behaviour जिसके साथ कोई भी एनिमल जो है वो आ, ब, आ, पैदा होता है। फॉर एग्जाम्पल जो मकड़ी है यानी जो स्पाइडर है उसको बाय बर्थ पता होगा कि वेब कैसे बनाते हैं। ठीक है, तो ये behaviour उसने पैदा होने के बाद नहीं सीखा है, वो इसी के साथ में जो है पैदा हुई है और वो जो इन्फॉर्मेशन है या जो पर्टिकुलर behaviour है वो जीन्स के थ्रू उसमें ट्रांसफर हुआ है। ठीक है, तो वो जेनेटिकली इनहेरिटेड behaviour है उसका, उसने पैदा होने के बाद वो चीज़ नहीं सीखी है। तो कोई भी एनिमल जिसमें जो है बाय बर्थ कोई भी जो behaviour जो है प्रेजेंट होगा वो instinctive behaviour कहलाएगा। उदाहरण के तौर पर जब कोई भी ह्यूमन का बेबी पैदा होता है तो उसे आवाज़ कैसे करते हैं, रोना कैसे उसे पता है, बट जो लैंग्वेज है वो बाद में वो सीखता है। तो जो आवाज़ है वो एक तरीके का instinctive behaviour हो गया, और जो लैंग्वेज है जिसमें हम कम्युनिकेट करते हैं जो पैदा होने के बाद में धीरे धीरे सीख पाता है उसको हम learned behaviour के अंदर स्टडी करेंगे या उसे हम learned behaviour कहेंगे। ठीक है, तो ये बेसिक डिफरेंस है instinctive behaviour में और learned behaviour में। नेक्स्ट आता है the behaviour pattern are determined by genes. तो ये जो behaviour है वो जीन्स के थ्रू ट्रांसफर होंगे एक जनरेशन में दूसरे जनरेशन के, के अंदर। ठीक है, and exhibited automatically by any animal without having seen और learned. तो ऐसा नहीं है कि किसी एनिमल को देख करके, यानी कि सेम स्पीसीज के दूसरे एनिमल को देख करके वो सीखते हैं, वो बाय बर्थ उसमें वो इंफॉर्मेशन या behaviour जो है वो प्रेजेंट रहेगी, क्योंकि वो जो behaviour वो जीन्स के थ्रू ट्रांसफ़र हुआ है उसमें। सीन और लर्न फ्रॉम कॉन्स्पेसिफिक यानी कि सेम स्पीसीज के मेंबर और performance of a behaviour even when the animal has been raised in isolation. Example के तौर पर मान लीजिए यहाँ पे बर्ड के जो है फोर बेबीज हैं, ठीक है। अब मान लीजिए फोर्थ वन को हमने आइसोलेट कर दिया, एक अलग ही इन्वायरमेंट में हम ले गए और बाकी को जो है बाकियों से दूर ले गए। अब ये जो फोर्थ वाला बच्चा है वो बाकी तीन मेंबर को नहीं देख पा रहा है। इसमें देखा गया कि जो फोर्थ वन है उसमें भी जो है पेरेंटल केयर देखी गई, उसमें नेस्ट बिल्ड करने की कैपेबिलिटी देखी गई। इसका मतलब ये हुआ कि इसने कहीं से देखकर तो नहीं सीखा है, और ये इंफॉर्मेशन इसमें आई कैसे, behaviour इसमें आया कैसे? ऑफ कोर्स ये एक तरीके का जीन से ट्रांसफर हुई कोई इंफॉर्मेशन या behaviour है जिसको हम क्या बोलेंगे, instinctive behaviour, क्योंकि ये बाय बर्थ इसमें प्रेजेंट था, ठीक है। नेक्स्ट है it may be defined as a behaviour which does not require learning. इस तरह की behaviour में कोई सीखने की ज़रूरत नहीं है और ना ही किसी तरीके की प्रैक्टिस की ज़रूरत है। But which appear simultaneously at the first instance of its need. लेकिन पहली बार जब इसकी ज़रूरत पड़ेगी तो नेचुरली ये behaviour शो करेगा, ठीक है। जैसे एग्रेशन एक तरीके का behaviour है, जैसे ही आ, किसी भी एनिमल को लगेगा कि वो खतरे में है तो एग्रेशन behaviour जो होगा उसका वो नेचुरली शो होगा, क्योंकि वो एक तरीके का instinctive behaviour है। It also refer to as innate behaviour और इनबॉर्न behaviour और इनहेरिटेंट behaviour. तो ये सेम ही टर्म है, सेम ही uh, जो है um, उसको टर्म दी गई है। आप इसको इनबॉर्न भी बोल सकते हो, इनहेरिटेंट भी बोल सकते हो, innate behaviour कहीं कहीं पूछा जाता है, ठीक है। In the animal kingdom, there are number of behavior pattern which are depicted in the genes. To name a few, the courtship display, mating in most animals, feeding pattern, nest building, parental care, singing, wing cleaning, territory, aggression, construction of web by spiders, construction of nest by bird. ये जो behaviour आप देख रहे हो सारे के सारे instinctive behaviour के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। जैसे कि कोर्टशिप behaviour हो गया, मेटिंग हो गया किसी भी एनिमल में, तो वो जिस तरीके से किसी भी स्पीसीज का एक स्पेसिफिक पैटर्न होता है मेटिंग का, वो सारे ही मेंबर शो करेंगे क्योंकि वो instinctive behaviour है। किसी भी पर्टिकुलर एनिमल का एक पर्टिकुलर फीडिंग पैटर्न होगा, जिस तरीके से वो फीड करेगा, जैसे बर्ड्स में अलग होता है, किसी भी मैमल में अलग होगा, तो वो सेम ही तरीके से फीड भी करेगा। नेस्ट बिल्डिंग हो गया बर्ड्स के अंदर, तो ये सारे के सारे क्या है, instinctive behaviour हैं और ये बाय बर्थ किसी भी एनिमल में प्रेजेंट रहेंगे।
नेक्स्ट यहाँ पे एग्जांपल दे रखे हैं। Few common examples are during the breeding season a peacock start dancing as soon as it sees a peahen. The dancing act is not learned by watching. तो ब्रीडिंग सीजन जैसे ही आता है तो पिकॉक एक तरीके का डांस फॉर्म जो है या डांस एक्ट जो है वो परफॉर्म करता है, और ये जो डांस फॉर्म है इसने अपने, अ, स्पीसीज के मेंबर्स को देख करके नहीं सीखा है, ये बाय बर्थ इसको पता है, ये एक तरीके का क्या है, instinctive behaviour है, ठीक है। The weaver bird never learn to construct a nest, it simply knows it. तो वेवर बर्ड यानी कि बया अगर आपने देखी है तो उसका घोंसला बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है, अ, वो, अ, जो पेड़ पे जो बनाती है अगर आपने देखा है तो। तो ये जो पर्टिकुलर, अम, कैरेक्टर है इसका या ये जो भी behaviour शो करती है instinctive behaviour है। अगर आप इस बेबी बर्ड को बाकी मेंबर से अलग भी कर दो, ठीक है, एक एक्सपेरिमेंट भी इसमें किया गया था कि जो है मान लीजिए कोई भी एक बेबी बर्ड को आपने जो है आइसोलेट कर दिया, एक ऐसी जगह पे रखा जो बाकी मेंबर को नहीं देख पा रही है, और अगर आप उसको मटेरियल प्रोवाइड करते हैं नेस्ट बिल्डिंग के लिए तो ये वैसा का वैसा घोंसला बना के तैयार कर देगी। इसका मेंबर, इसका मतलब ये हुआ कि ये बाकी मेंबर्स को देख करके वो चीज़ नहीं सीख रही है, ये किसी भी तरीके का learned behaviour नहीं है, ये instinctive behaviour है, बाय बर्थ इसको पता है, ठीक है। नेक्स्ट है, uh, tailor bird bring two leaves together and stitches them with the long flexible grass and then cushions the bottom of soft, uh, bottom with soft grasses where it lay her eggs. The vital information were passed on to them through the genes of their parent. अब ये टेलर बर्ड है, इसका एक अलग तरीका है अपना नेस्ट बिल्ड करने का। ये जो है लीव्स को स्टिच करती है आपस में ग्रासेस, अ, के हेल्प से, ठीक है, और उसके बाद उसको, अम, किसी पर्टिकुलर सॉफ्ट मटेरियल से फिल कर देती है, उसके बाद में अपने जो है एग है वो ले करती है। तो ये जो behaviour है नेस्ट बिल्डिंग का, ये भी इसे बाय बर्थ पता है, ठीक है, इसने भी अपने मेंबर्स को देख करके ये चीज़ नहीं सीखी है, यानी कि कैसा behaviour हुआ, instinctive behaviour. बीज में भी यही चीज़ हम देखते हैं, उसे हमेशा से पता है, यानी कि बाय बर्थ से इंफॉर्मेशन इसमें पास ऑन हुई है कि बीहाइव को कैसे बनाते हैं। एज बिकॉज इनकी लाइफ स्पेन बहुत कम होती है, अगर ये पैदा होने के बाद ही इस तरीके का कोई भी, अ, चीज़ को सीखेंगे, नेस्ट बिल्ड करना सीखेंगे या वेब बनाना सीखेंगे या बीहाइव बनाना सीखेंगे, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम होता है, राइट। तो ये जो बाकी के एक्शन जो इसे नेचर में करने होते हैं वो नहीं कर पाएँगे। दैट्स वाई ये जो इन्फॉर्मेशन या जो behaviour है बाय बर्थ, इसमें जो भी इसे वाइटल चीज़ें होती हैं अपने जीवन में करने के लिए वो इन्हें पता होती हैं ऑलरेडी, ठीक है।
नेक्स्ट है in general innate behaviour will always be, यानी कि innate behaviour के क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे इन जनरल। पहला होगा हेरिटेबल, यानी कि वो पेरेंट्स से, अ, बच्चों में जो है पास ऑन होगा और वो एनकोडेड रहेगा डीएनए के अंदर। Encoded in DNA and passed from generation to generation. वो जो इन्फॉर्मेशन होगी वो डीएनए के अंदर एनकोडेड होगी और एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में वो पास ऑन होती रहेगी, यानी कि वो कैसा है, हेरिटेबल है। innate behaviour क्या हुआ, हेरिटेबल behaviour है। अगला आता है इंट्रिंसिक, यानी कि present in animal raised in isolation from other. अगर आप किसी भी एक बच्चे को अपने पेरेंट्स से अलग भी कर दो, अपने सेम स्पीसीज मेंबर, अ, को अलग भी कर दो मैम-, बाकी मेंबर से, तो भी उसमें वो behaviour रहेगा, ठीक है। अगला आता है स्टीरियोटिपिक, यानी कि performed in the same way each time by each individual. हर बार उसको परफॉर्म करने का सेम तरीका होगा, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा instinctive behaviour में, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पहले वो, अ, नेस्ट बिल्ड इस तरीके से करती थी, अगली बार जब करेगी तो अलग तरीके से करेगी। जैसे वो पहले बनाती थी एग्जैक्टली सेम वो अग-, अ, ने-, नेक्स्ट बार भी बिहेव करेगी। अगला आता है फ्लेक्स, इनफ्लेक्सिबल, यानी कि उसमें किसी भी तरह की फ्लेक्सिबिलिटी नहीं देखेगी। नॉट मॉडिफाइड बाय डेवलपमेंट और एक्सपीरियंस। ऐसा नहीं होगा कि कोई भी मकड़ी पहले अलग तरीके से जो है अपना वेब बनाती थी, उसके बाद वो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस गेन कर, करने के बाद में वो बहुत अलग तरीके से या बहुत, अ, जो है मॉडिफाइड तरीके से उस चीज़ को करने लगी, ऐसा नहीं होगा। वो जैसा है वो वैसे ही करेगी, वो behaviour इनफ्लेक्सिबल है, उसमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होगी instinctive behaviour के अंदर। अगला आता है कॉन्जुमेट, यानी कि फुल्ली डेवलप्ड और एक्सप्रेस एट फर्स्ट परफॉर्मेंस, यानी कि अगर कोई बर्ड पहली बार अगर नेस्ट बना, बनाता है, क्योंकि वो जानकारी उसके जीन्स में है, तो वो पहली बार में ही फुल्ली डेवलप्ड बिहेव जो है वो शो करेगी, ठीक है। तो ये कि सा-, ये जो है सारे के सारे क्या हो गए, इसके करेक्टरिस्टिक्स हो गए, अ, instinctive behaviour के, ठीक है। तो क्या होगा, innate behaviour कैसा है, हेरिटेबल है, इंट्रिंसिक है, स्टीरियोटिपिक है, इनफ्लेक्सिबल है और कॉन्ज्यूमेट होगा, राइट। नेक्स्ट है learned behaviour. अभी हमने देखा instinctive behaviour कौन सा behaviour है जो कि बाय बर्थ किसी भी एनिमल में प्रेजेंट हो, होगा और वो जो इन्फॉर्मेशन है वो डीएनए में इनकोडेड होगी। बट learned behaviour क्या होगा, जो हम, अ, जो है, अ, पैदा होने के बाद जो चीज़ें सीखते हैं। तो learning can be defined as a persistent change in behaviour that occur as a result of experience. तो एक्सपीरियंस से जो भी चीज़ें हम सीखते हैं जो हमें सीखने की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, उसी को हम learned behaviour कहते हैं। अब जो learned behaviour है उसमें क्या-क्या चीज़ें होंगी, वो नॉन इनहेरिटेबल होगा। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कोई भी डॉग है, अब जो जनरल चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं डॉग में, जैसे वो बार्क करता है, उसे भौंकना आता है, लेकिन अगर आप किसी भी डॉग को एज ए पेट रखते हैं, वो आप बहुत सारी एक्टिविटीज़ उसे सिखाते हैं, वो उसका learned behaviour होगा। ऐसा नहीं होगा कि आने वाले जनरेशन में वो चीज़ें जो आपने उसे सिखाई हैं, उसने जो सीखी हैं, वो उसमें पास ऑन हो जाएगी, नहीं, वो चीज़ें उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल में ही रहेंगी क्योंकि वो उसका learned behaviour था। पर जो instinctive behaviour होगा वो पास ऑन होते रहेंगे, राइट। तो वो नॉन इनहेरिटेबल होगा, एक्वायर्ड ओनली थ्रू ऑब्जर्वेशन और एक्सपीरियंस। आप उसे देख करके, एक्सपीरियंस से ऑब्जर्व करके ही सीख सकते हो, वो आपको, अ, जो है जीन्स के थ्रू वो चीज़ें नहीं मिलेंगी learned behaviour में, ठीक है। अगला आता है एक्सट्रिंसिक, यानी कि absent in animals raised in isolation from others. तो एक्सट्रिंसिक होगा ये behaviour, यानी कि अगर आप उसको आइसोलेट कर दोगे किसी भी, अ, अ, एनिमल को अपनी स्पीसीज से, तो वो नहीं सीख पाएगा, राइट। अगला है परम्यूटेबल, पैटर्न और सीक्वेंस में चेंज ओवर टाइम, ठीक है। तो ये जो पैटर्न है किसी भी, अ, behaviour का, learned behaviour में की बात करें हम, तो वो चेंज होता रहेगा। यानी कि पहले वो, ए, कोई भी एक्शन जो है अलग तरीके से शो कर रहा था, उसने ओवर एक्सपीरियंस गेन कर लिया, अब वो अलग तरीके से या मॉडिफाइड तरीके से जो है वो शो करेगा वो चीज़, तो वो क्या हुआ, learn behaviour. Adaptable, capable of modification to suit changing condition. जैसे जैसे कंडीशन चेंज होती रहेगी उसकी तरह, उसी तरीके से जो वो अपने, अम, मॉडिफिकेशन करता रहेगा अपने behaviour में, ठीक है। अगला आता है प्रोग्रेसिव, सब्जेक्ट टू इम्प्रूवमेंट और, अ, रिफाइनमेंट थ्रू प्रैक्टिस। तो, अ, ये एक तरीके का क्या है, प्रोग्रेसिव behaviour है, यानी कि, अ, जैसे जैसे आप ज़्यादा प्रैक्टिस करते चले जाओगे किसी भी पर्टिकुलर चीज़ की या किसी भी, अ, मान लीजिए फॉर एग्जांपल डॉग में हम उसे बार बार प्रैक्टिस करवाते हैं तो एक टाइम के बाद वो एकदम परफेक्ट हो जाता है उस चीज़ को करने के लिए, ठीक है। तो जैसे जैसे वो प्रैक्टिस करता जाएगा वो ज़्यादा उसमें, अ, इम्प्रूवमेंट होता चला जाएगा learned behaviour में। लेकिन innate behaviour में ऐसा नहीं होगा, वो जिस तरीके से, उम, पहले शो करता था वो वैसा का वैसा ही शो करेगा, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा। अगला आता है there are generally considered to be four type of innate behaviour, ठीक है। learned behaviour हमने अभी देखा था, तो बेसिक डिफरेंस क्या हमने अभी तक देखा है कि learned behaviour जो है वो बा-, बाय बर्थ प्रेजेंट नहीं होता, उसे हमें सीखने की जरूरत पड़ती है अपने ऑब्जर्वेशन से, अपने एक्सपीरियंस से। पर instinctive behaviour जो बाय बर्थ इंफॉर्मेशन किसी भी एनिमल में प्रेजेंट होती है उसको हम instinctive या इनेट या फिर इनबॉर्न या इनहेरिटेंट behaviour कहेंगे। तो जो, अ, innate behaviour है उसको बेसिकली हमने, अ, चार टाइप से, अ, हम पढ़ेंगे। पहला है रिफ्लेक्सेस, दूसरा है काइनेसिस, थर्ड है taxis and fix action pattern, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो काइनेसिस जो है इसको हम ओरिएंटेशन के अंदर भी पढ़ते हैं, बेसिकली डायरेक्शन से रिलेटेड है ओरिएंटेशन।
ठीक है, तो इसमें हम डायरेक्शन, अ, किस तरीके से चेंज करते हैं एनिमल्स और क्या किस तरीके से behaviour है वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम, अ, जो है रिफ्लेक्स को डिस्कस करेंगे, बट वन बाय वन हम इसको जो है, अ, डीपली स्टडी करेंगे जो भी animal behaviour है। अगला आता है रिफ्लेक्सेस, यानी कि आपने देखा होगा कि अक्सर जैसे कि, अ, यहाँ पे एक पिक्चर शो करी गई है जिसमें अगर आप किसी भी हॉट चीज़ को टच करते हो तो आप बिना सोचे बिना किसी देरी के तुरंत अपना हाथ जो है उससे मूव कर लोगे, उस चीज़ में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। ठीक है, तो वो जो हॉट चीज़ थी, जो भी गर्म चीज़ को आपने छुआ, वो एक तरीके का स्टिमुलस था, ठीक है, और आपको पता था कि अगर आप इसको जो है, अ, काफ़ी देर तक इसी तरीके से अपने हाथ को रखोगे तो आपकी बॉडी को डैमेज हो सकता है। तो ये जो behaviour जिसमें आपने तुरंत अपने हाथ को वहाँ से रिमूव कर लिया, वो क्या है, रिफ्लेक्स एक्शन है। तो reflex is also known as reflex action are very simple innate behaviour that are involuntary and typically happen quickly given uh, a specific stimulus. यानी कि अगर आप कोई पिन भी प्रिक करता है, आप तुरंत बिना सोचे समझे जो है वो अपना हाथ रिमूव कर लोगे या जो भी एक्शन आपको लेना होगा। ठीक है, तो इसमें कोई टाइम नहीं लगता और ये एक तरीके का क्या है, innate behaviour है। और ये शॉर्ट होगा, बहुत क्विक होगा और इसमें, अ, कॉन्शियस कंट्रोल नहीं होगा। ठीक है, और ये बेसिकली जो है, अ, serve as a protective function की तरह ये काम करेगा। तो ये हो गया रिफ्लेक्स। अगला है काइनेसिस। काइनेसिस, अ, और टैक्सिस जो है बेसिकली रिलेटेड है, अ, मूवमेंट से, पर इसमें बेसिक डिफरेंस क्या होता है कि जो काइनेसिस होगा वो अनडायरेक्टेड होगा, पर्टिकुलर कोई डायरेक्शन से रिलेटेड नहीं होगा। मूवमेंट तो होगा इसमें, लेकिन इसमें कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन की तरफ ऑर्गेनिज्म नहीं मूव करेगा। तो kinesis occur when an organism changes the speed of its movement और turning in response to certain stimulus. ठीक है, अनडायरेक्टेड चेंज इन मूवमेंट। एग्जाम्पल के तौर पे कोई बग है जिसे, अ, जो है ड्राई इन्वायरमेंट नहीं पसंद, उसे मॉइस्ट एरिया ज़्यादा पसंद है, तो ये देखिए मूवमेंट तो कर रहा है उस मॉइस्ट, अ, साइड की तरफ, लेकिन इसका कोई फिक्स पैटर्न नहीं होगा, ये रैंडम कहीं पर भी मूव करेगा इस तरीके से, ठीक है, और वहाँ तक पहुँच जाएगा। तो काइनेसिस में मूवमेंट तो है पर ये अनडायरेक्टेड चेंज होगा मूवमेंट में। ठीक है, नेक्स्ट आता है टैक्सिस। टैक्सिस क्या होता है? Taxis on the other hand occur when an organism move in a direction. Basically यही डिफरेंस है काइनेसिस और टैक्सिस में। अ, जो काइनेसिस होगा अनडायरेक्शन, अ, मूवमेंट होगा और ये जो है डायरेक्शनल मूवमेंट होगा टैक्सिस। टुवर्ड्स और अवे, अ, स्टिमुलस आप जिस डायरेक्शन में दोगे और जिस तरीके का दोगे ये उसकी तरफ या उससे दूर जा सकता है।
Due to stimulus directed change in movement. तो बेसिकली तीन तरीके के टैक्सेस हमें देखने को मिलते हैं, कीमोटैक्सिस, जियोटैक्सिस और फोटो। कीमो यानी कि केमिकल से रिलेटेड है, जियो यानी ग्रेविटी एंड फोटो यानी कि लाइट। तो यहाँ पे अगर आपने देखा होगा यूजुअली इंसेक्ट जो है वो लाइट की तरफ जहाँ पर भी उसकी रोशनी दिखती है वो, अ, उसी तरफ, अ, जो है जाने लग जाते हैं। वो एक तरीके का पॉजिटिव फोटोटैक्सिस हो गया। और कुछ, अ, इंसेक्ट यानी कि कॉकरोच वगैरह, अर्थवॉर्म जो है वो लाइट से दूर भागते हैं, वो तो वो क्या हो गया, नेगेटिव फोटोटैक्सिस हो गया, ठीक है। तो ये हो गया टैक्सिस जिसमें डायरेक्शनल मूवमेंट होगा। नेक्स्ट आता है फिक्स एक्शन पैटर्न। ये क्या होता है? Fixed action pattern are involuntary response to stimuli that will continue to completion regardless of the continued presence of the instigating stimuli. अब फिक्स एक्शन पैटर्न जो है वो एक तरीके का इनवॉलेंट्री रिस्पॉन्स होगा। अगर आप किसी भी एनिमल को, एनिमल को जो है स्टिमुलाई दोगे तो वो एक पर्टिकुलर तरीके का जो है रिस्पॉन्स शो करेगा। यहाँ पे हमने एग्जाम्पल लिया है ग्रे लेग गूज का, ठीक है। तो एग्जाम्पल के तौर पर अगर इसने, अ, इसके फोर, अ, एग है यहाँ पे और इसने देखा कि एक एग जो है वो नेस्ट से बाहर चला गया, तो अब ये जो एग जो नेस्ट से बाहर है इसके लिए एक तरीके का स्टिमुलाई है कि इस पर्टिकुलर एग को जो है नेस्ट के अंदर लेकर के आना है, ठीक है। तो ये अपनी, अपनी जो नेक है उससे जो है इसे अंदर लाने की कोशिश करेगी। इस बीच अगर आपने एग को उठा करके जो है वापस इसके नेस्ट में रख दिया तो भी ये पूरा का पूरा जो है अपना behaviour शो करेगी, ठीक है। तो एक तरीके का ये स्टीरियोटिपिक behaviour हो गया, क्योंकि जब तक ये एक्शन कंप्लीट होगा नहीं होगा ये नहीं रुकेगा, ये इसमें सेटिस्फिकेशन नहीं आएगा कि, अ, जो है एग जो है वापस नेस्ट में चला गया है, ठीक है। ऑल्दो आपने उसकी हेल्प करने के लिए वो एग उठा करके नेस्ट में रख भी दिया, पर फिर भी ये अपना एक्शन पूरा कंप्लीट करेगी, ठीक है। तो ये एक तरीके का क्या है, फिक्स्ड एक्शन पैटर्न है। अगर मान, मान लीजिए जो स्टिमुलस था वो एग का बाहर जाना था, ठीक है, ऑल्दो इसको ये स्टिमुलस मिल गया, इस बीच अगर आपने स्टिमुलस हटा भी दिया तो भी अपना एक्शन जो है कंप्लीट करेगी। फिक्स्ड एक्शन पैटर्न में, आ, इसका ये मतलब है, ठीक है। तो बेसिकली हमने, अ, जो है instinctive behaviour पढ़ लिया है, उसके बाद हमने उसके जो है टाइप्स वो है, अ, वो डिस्कस कर लिए हैं, रिफ्लेक्स, अ, काइनेसिस, टैक्सिस और fixed action pattern. One by one हम इसको डीपली स्टडी करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. I will see you in the next one.